हेलो एवरीवन, नमस्कार। Welcome to SK Patel IAS academy. SK Patel IAS academy के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर मैं BK Patel आप लोगों का फिर से वेलकम करता हूं। प्रतिदिन की हमारी सुबह आठ बजे की लाइव क्लास में आप सभी लोगों का वेलकम है, जिसमें हम छत्तीसगढ़ एमसीक्यू का डिटेल एक्सप्लेनेशन जो है वो आपका टॉपिक वाइज पढ़ते हुए आ रहे हैं, जिसके अंतर्गत हमारी दो क्लास हो चुकी है, जिसमें हमने छत्तीसगढ़ के सामान्य परिचय संबंधित जितने भी प्रकार के प्रश्न बन सकते थे उनको जो है बड़े ही विस्तार से समझा है। तो यदि प्रतिदिन की क्लास आप ज्वाइन करना चाहते हैं तो क्लासेस की नंबरिंग के आधार पर क्लास ज्वाइन कीजिए। आज हमारा क्लास थ्री है और आज का क्लास जो है वो बेस्ड रहेगा छत्तीसगढ़ राज्य के निर्माण के घटनाक्रम से लेकर के क्या-क्या प्रश्न बन सकते हैं, इनको हम आज के क्लास में और आगामी क्लास में दो क्लासेस में जो है वो आपके कवर करने वाले हैं। तो सबसे पहले तो जो छात्र पहली बार हमारी क्लासेस को ज्वाइन किए हैं, मैं चाहता हूँ वो चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब कर लीजिए, ताकि आने वाले जितने भी आपके क्लासेस हैं उनके नोटिफिकेशन आपको आसानी से जो है वो आपका पहुंच जाए। साथ ही जो हमारा हर क्लास का लिंक प्राप्त करना चाहते हैं तो वो क्लासेस की लिंक और हर क्लास की फ्री पीडीएफ हमारे फ्री टेलीग्राम चैनल पे डेली अपलोड की जाती है। टेलीग्राम चैनल से यदि आपको जुड़ना है तो इस क्लास के नीचे के डिस्क्रिप्शन में जो है टेलीग्राम चैनल का लिंक आपको मिल जाएगा। उससे समस्या होती है तो आप टेलीग्राम एप्लीकेशन में हूबहू SK Patel I S academy search कीजिए, टेलीग्राम चैनल का नाम आएगा, वहाँ पे आप ज्वाइन कर लीजिए। इसके बावजूद समस्या होती है तो ये हमारा व्हाट्सअप हेल्पलाइन नंबर है nine six nine one one nine two three five nine, यहाँ पे आप व्हाट्सअप कीजिए और हमारा टेलीग्राम लिंक आप प्राप्त कर सकते हैं। ठीक है, साथ ही जो विद्यार्थी मुझसे हमसे छत्तीसगढ़ पीएससी, छत्तीसगढ़ VYAPAM और विभिन्न प्रकार के प्रतियोगी परीक्षाओं का कंप्लीट ऑनलाइन कोर्स करना चाहते हैं, पूरा सिलेबस, पूरा विषय जो है थ्योरी के रूप में डिटेल अध्ययन करना चाहते हैं, तो वर्तमान में हमारी बहुत सारी ऑनलाइन कोर्सेज जो हैं वो आपका उपलब्ध हैं, जिसको आप अपनी सुविधा के अनुसार ज्वाइन कर सकते हैं। तो यदि हमारी वर्तमान उपलब्ध ऑनलाइन क्लासेस की यदि आपको अधिक जानकारी या प्रवेश प्रक्रिया जाननी है तो इस व्हाट्सअप नंबर पे हमें व्हाट्सअप करें seven four seven zero nine six double zero nine four. वहाँ पे एकेडमी मैनेजर के द्वारा आपको डिटेल से जानकारी प्रदान कर दी जाएगी। तो चलिए आज की क्लास हम यहीं से शुरू करते हैं। चलिए, पहला प्रश्न आपके सामने आ चुका है कि आज़ादी के समय छत्तीसगढ़ कौन से प्रांत का हिस्सा था? ऑप्शन ए मध्य प्रांत, ऑप्शन बी मध्य प्रांत एवं बरार, ऑप्शन सी मध्य प्रदेश और ऑप्शन डी बंगाल प्रांत। और आपका समय चालू होता है अब। हर क्वेश्चन के लिए 30 सेकेंड का समय है जो मेरे ख्याल से पर्याप्त है। और इस 30 सेकेंड में मैं चाहूँगा कि आप अपना उत्तर जो है वो हमेशा दें। हर क्लास में ये मैं बोलते हुए आ रहा हूँ कि पहले क्वेश्चन नंबर लिखें, एक लिखें, एक का ए होगा, बी होगा, सी होगा, डी होगा, इस प्रकार से लिखिए, ना कि ए बी सी डी सीधा लिखिए, क्योंकि मैं जो है आपके कमेंट्स बाद में भी पढ़ता हूँ तो किस क्वेश्चन का आपने आंसर दिया ये स्पष्ट नहीं हो पाता। ठीक है, तो हमेशा ये ध्यान रखेंगे। चलिए, बहुत सारे लोगों का जो है जवाब आया, कई लोगों का गलत जवाब भी आया है। ठीक है, अब आनन फानन में छत्तीसगढ़ किस प्रांत का हिस्सा था, कुछ लोग मध्य प्रदेश अगर बोले हैं तो वो आपका गलत होगा। ठीक है, आज़ादी के समय पूछा गया है। आज़ादी के समय छत्तीसगढ़ किस प्रांत का हिस्सा था? तो इसका सही उत्तर है बी, आज़ादी के समय छत्तीसगढ़ मध्य प्रांत एवं बरार का हिस्सा था। केवल मध्य प्रांत बोलेंगे तब भी गलत होगा। देखिए आज की क्लास बहुत ही महत्वपूर्ण होने वाली है। आज की क्लास तीसरे नंबर का और कल जो चौथे नंबर का क्लास होगा, इस दोनों क्लास में हम छत्तीसगढ़ राज्य कैसे अस्तित्व में आया और इसके ऊपर कितने क्वेश्चन बन सकते हैं और क्वेश्चन पूछे जाएंगे तो उसको आपको डिटेल से और कौन-कौन से क्वेश्चन निकालना है, इन सभी को मैं समझाते हुए चलूँगा। तो चलिए मैं आपको ले चलता हूँ मध्य प्रांत की ओर। ठीक है, देखिए ये उस समय, उस समय के दौर में जो है वो आपका मध्य प्रांत हुआ करता था। मैं अभी मैं डिटेल से मध्य प्रांत के बारे में आपको बताऊंगा। देखिए मध्य प्रांत जो है वो अस्तित्व में आया बेटा 1861 को। जो भी चीज़ें बताऊंगा सभी को आप याद रखते हुए चलना। मध्य प्रांत अस्तित्व में कब आया? 1861 को। एग्जैक्ट अगर देखा जाए तो 2 नवंबर 1861 को मध्य प्रांत अस्तित्व में आया। ठीक है, तो उस समय के मध्य प्रांत में मुख्य रूप से वर्तमान का छत्तीसगढ़ वाला क्षेत्र, वर्तमान का एमपी वाला क्षेत्र और वर्तमान का महाराष्ट्र वाला जो क्षेत्र है, मुख्यतः ये तीन क्षेत्रों से मिलकर के आपका मध्य प्रांत का निर्माण हुआ था। हालांकि कुछ मात्रा में इधर, अ, उड़ीसा जो उस समय हल्का सा बंगाल प्रांत था उसका भी कुछ एरिया शामिल था, कुछ एरिया इधर नीचे से भी था, कुछ एरिया इधर झारखंड वाला भी था, लेकिन मुख्य रूप से देखा जाए तो छत्तीसगढ़ वर्तमान, मध्य प्रदेश और महाराष्ट्र क्षेत्र को मिला करके ये मध्य प्रांत गठित हुआ था 2 नवंबर 1861 में। अब एकाएक से मध्य प्रांत कहाँ से अस्तित्व में आ गया बेटा? ठीक है, मध्य प्रांत को देखिए अंग्रेज कहते थे सेंट्रल प्रोविंस, और ये सेंट्रल प्रोविंस जो है अंग्रेजों ने जो है जो मुगलों से छीने हुए आपके क्षेत्र थे, जो मराठों से छीने हुए क्षेत्र थे, तो इन मुगलों और मराठों से छीने हुए क्षेत्र को मिला करके इस मध्य प्रांत का गठन किया गया 2 नवंबर 1861 को। और इस मध्य प्रांत का शुरुआत में जो मुख्यालय था या राजधानी था वो था नागपुर। ठीक है, मध्य प्रांत की राजधानी क्या थी आपकी? नागपुर थी। ठीक है, अब अपन थोड़ा सा छत्तीसगढ़ पे विचार करते हैं। अभी मैं केवल मध्य प्रांत शब्द बोल रहा हूँ, लेकिन बाद में क्या हुआ देखिए, ये एक मध्य प्रांत का और चित्र है, यहाँ पे थोड़ा सा आप ध्यान केंद्रित कीजिएगा, मैं इंडिकेट कर देता हूँ। देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है सेंट्रल प्रोविंस। ठीक है, सेंट्रल प्रोविंस कब बना बेटा? 2 नवंबर 1861 को। क्लियर है। अब इधर देखो बगल में दिख रहा है आपको बरार। ठीक है, ये जो बरार है ना, ये बरार पहले मध्य प्रांत का हिस्सा नहीं था।
ये बरार जो है इधर है महाराष्ट्र, महाराष्ट्र का सुदूर पूर्वी हिस्सा था, मतलब एकदम पूर्वी छोर था ये बरार, ठीक है। अब हुआ क्या, 1935 में भारत शासन अधिनियम आता है। जो संविधान पढ़े हैं मुझसे, जो भारतीय इतिहास पढ़े हैं मुझसे, उनको पता है कि 1935 के भारत शासन अधिनियम के तहत बरार का मध्य प्रांत में क्या कर दिया गया, विलय कर दिया गया। तो 1935 के बाद ये क्षेत्र कहलाया जाने लगा क्या, मध्य प्रांत एवं बरार। केवल मध्य प्रांत कब अस्तित्व में आया, तो उत्तर आएगा 1861। मध्य प्रांत में बरार का विलय कब हुआ, तो उत्तर आएगा 1935। आई बात समझ में? तो आपका जब भारत आज़ाद हुआ, क्वेश्चन में पूछा गया है कि भारत की आज़ादी के समय छत्तीसगढ़ किसका हिस्सा था, तो भारत को आज़ादी कब मिली, 1947। तो जाहिर सी बात है 1947 के समय छत्तीसगढ़ मध्य प्रांत का हिस्सा नहीं था, छत्तीसगढ़ मध्य प्रांत एवं बरार का हिस्सा था। क्लियर है? ठीक है, कुछ बातें मैं मध्य प्रांत और बरार के बारे में और आपको बता देता हूँ। ठीक है, अब देखिए सबसे पहले आप ये याद रखना है कि ये जो मध्य प्रांत गठित हुआ 2 नवंबर 1861 को, उस समय 1861 की स्थिति में बेटा मध्य प्रांत में 19 जिले बनाए गए थे। मध्य प्रांत में कितने जिले बनाए गए थे? 19 जिले। और इस 19 जिलों में से हमारे छत्तीसगढ़ क्षेत्र में 3 जिले बनाए गए थे, एक बिलासपुर, एक रायपुर और एक आपका संबलपुर। ठीक है, हालांकि बाद में संबलपुर 1905 में जब भाषाई आधार पर फिर से भौगोलिक पुनर्गठन हुआ तो ये संबलपुर जो है बाद में बंगाल प्रांत में चला गया, अर्थात वर्तमान उड़ीसा में चला गया। आई बात समझ में? तो 1861 की स्थिति में बिलासपुर जिला बन चुका था और रायपुर जिला जो है वो आपका बन चुका था। तो बिलासपुर और रायपुर छत्तीसगढ़ में बनने वाले आपके शुरू के सबसे प्रारंभिक जिले हैं। क्लियर है? आगे बढ़ते हैं। देखिए अगला क्वेश्चन आपके सामने है, निम्नलिखित में से किस वर्ष में इस राज्य के ब्रिटिश क्षेत्रों को मध्य प्रांतों में समाहित किया गया? ठीक है, इस राज्य के अर्थात छत्तीसगढ़ राज्य के ब्रिटिश क्षेत्रों को कौन से ईयर में मध्य प्रांत में मिला दिया गया, ये पूछा गया है। ठीक है, ऑप्शन दीजिए, दो का ए होगा, बी होगा, सी होगा, डी होगा, इस प्रकार से लिखेंगे बेटा। केवल जो ऑप्शन है उसको लिखेंगे तो मेरे को जो है वो समझने में परेशानी होती है कि आप आंसर किसका दे रहे हैं, कई लोग लेट से ज्वाइन करते हैं। ठीक है, तो चलिए आपका समय समाप्त तो होता है।
और दो का सही आंसर होगा ऑप्शन सी 1861। अभी अभी तो मैंने बताया, ठीक है, कि भाई छत्तीसगढ़ के जो आपके क्षेत्र थे उनको मध्य प्रांत में कब समाहित किया गया? 2 नवंबर 1861 को। तो सोचने वाली बात ही नहीं है, आंसर आएगा सी आपका 1861। ठीक है, अब थोड़ा सा मैं और बताता हूँ आप लोगों को जो थोड़ा कन्फ्यूज़न होता है, ठीक है, सारा कन्फ्यूज़न यहाँ पे दूर हो जाएगा। देखिए, एक क्वेश्चन कई बार पूछा जाता है कि रायपुर जिला कब बना और रायपुर संभाग कब बना, ठीक है। उसके बाद मध्य प्रांत कब अस्तित्व में आया, तो तीनों का सही उत्तर बता रहा हूँ। मध्य प्रांत अस्तित्व में आया 1861 में, ठीक है। रायपुर जिला बना ये भी 1861 में, लेकिन जो आपका रायपुर है ये संभाग बना अठारह में, ठीक है। देखिए हुआ क्या कि 1861 में मध्य प्रांत का गठन हुआ। मध्य प्रांत के अंतर्गत 19 जिले थे, जिसमें से छत्तीसगढ़ क्षेत्र में तीन जिले थे। एक था हमारा बिलासपुर, एक था रायपुर और एक था संबलपुर। तो संबलपुर तो बाद में उड़ीसा में बंगाल प्रांत में चला गया। तो बिलासपुर और रायपुर दोनों जिला बन गए कब? 1861 में। लेकिन एक साल बाद ही अठारह में बेटा मध्य प्रांत में छत्तीसगढ़ को एक स्वतंत्र संभाग का दर्जा दिया गया। अठारह में छत्तीसगढ़ एक संभाग बना और इस संभाग का मुख्यालय बना क्या आपका रायपुर। तो रायपुर जिला कब बना ये पूछेगा तो उत्तर आएगा 1861, लेकिन रायपुर संभाग कब बना तो आंसर आएगा अठारह और एक सिंपल सा ट्रिक दिमाग में याद रखिए कि कोई भी क्षेत्र पहले जिला बनेगा ना भाई, उसके बाद संभाग बनेगा, छोटे से ऊपर की ओर जाएगा ना, छोटे से बड़े की ओर, ठीक है। तो नागपुर राजधानी था, नागपुर में कमिश्नर जो है वो आपके बैठा करते थे और संभागों के लिए नियुक्त किए गए डिप्टी कमिश्नर, संभागों के लिए नियुक्त किए गए डिप्टी कमिश्नर और अठारह में जब छत्तीसगढ़ को संभाग बनाया गया, रायपुर को मुख्यालय बनाया गया, तो छत्तीसगढ़ के डिप्टी कमिश्नर बन के आए कौन? चार्ल्स इलियट। इसीलिए चार्ल्स इलियट छत्तीसगढ़ के पहले क्या कहलाते हैं? डिप्टी कमिश्नर कहलाते हैं। मैंने कहा था एक क्वेश्चन में आपको इतने सारे क्वेश्चन दूंगा, आपका पूरा टॉपिक जो है वो तैयार हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थ्री देख लीजिए। पृथक छत्तीसगढ़ राज्य के लिए जनवरी 1956 में डॉक्टर खूबचंद बघेल ने निम्नलिखित में से कौन सा संगठन स्थापित किया था?
समय चालू हो जाता है। ऑप्शन ए है छत्तीसगढ़ panchayat, option B छत्तीसगढ़ Mahasabha, option C छत्तीसगढ़ Morcha, option D छत्तीसगढ़ Samiti। कई लोग इसका सही आंसर जो है वो आपका दे सकते हैं, दे भी रहे हैं, क्योंकि ये क्वेश्चन कई बार एग्जाम में पूछा भी गया है। देखिए क्या है, छत्तीसगढ़ राज्य जो है वो आपका निर्माण के क्रम में अलग-अलग जो हमारे आपके यहाँ के स्वतंत्रता सेनानी थे उनके द्वारा विभिन्न प्रकार की सभाओं का गठन किया गया है। वो एग्जाम में पूछता है कि कौन सी सभा किसके द्वारा गठित की गई और कब गठित की गई। तो उसी प्रकार का यहाँ पे क्वेश्चन पूछा गया कि खूबचंद बघेल ने 1956 में कौन सा संगठन जो है वो आपका स्थापित किया। तो तीसरा का सही आंसर आएगा बी। बी में क्या है, छत्तीसगढ़ महासभा का गठन जो है वो 1956 में खूबचंद बघेल ने किया था। देखिए ये चित्र है डॉक्टर खूबचंद बघेल जी का, ठीक है, तो दर्शन कर लीजिए खूबचंद बघेल जी के, ठीक है। अब इनसे संबंधित एक दो क्वेश्चन मैं इस क्लास में और लाने वाला हूँ, ठीक। तो डॉक्टर खूबचंद बघेल जी का और पंडित सुंदरलाल शर्मा जी का, ठाकुर प्यारेलाल सिंह जी का, बहुत सारे ऐसे नेता हैं जिनको जो शुरू से छत्तीसगढ़ एक पृथक राज्य के रूप में जो है वो मांग उठा रहे थे जब छत्तीसगढ़ एमपी का आपका हिस्सा था तब से, ठीक है। देखिए क्या है, डॉक्टर खूबचंद बघेल जी को लेकर के आपको 1956 का डेट याद रखना है बेटा, एक कहानी मैं बता रहा हूँ। 1956, 1956 क्यों महत्वपूर्ण है? क्योंकि देखिए 1 नवंबर 1956 को मध्य प्रदेश राज्य अस्तित्व में आया। जैसे हमारा छत्तीसगढ़ आपका 1 नवंबर 2000 को बना है ना, वैसे ही जो हमारा मातृ राज्य मध्य प्रदेश है वो बना है 1 नवंबर 1956 को, और इसी मध्य प्रदेश राज्य का हिस्सा था हमारा क्या, आपका छत्तीसगढ़, ठीक है। तो 1956 से लेकर के 2000 तक छत्तीसगढ़ एमपी का हिस्सा रहा, अर्थात 44 वर्षों तक छत्तीसगढ़ एमपी से जुड़ा रहा, ठीक है। तो 1956 एक काफ़ी महत्वपूर्ण डेट है, आपको समझ में आ गया होगा। और इसी 1956 में बेटा डॉक्टर खूबचंद बघेल जी के द्वारा राजनांदगांव में छत्तीसगढ़ महासभा का स्थापना किया गया। तो ये तो पता है छत्तीसगढ़ महासभा की स्थापना करता कौन है, डॉक्टर खूबचंद बघेल। कब किया, 1956 में। ये भी जान लीजिए कहाँ किया, आपका राजनांदगांव। इतना जानना पर्याप्त है। यदि इसमें और डिटेल जाएंगे तो इसके अध्यक्ष डॉक्टर खूबचंद बघेल थे। इसके बाद महासचिव के रूप में दशरथ चौबे, केयूर भूषण, हरि ठाकुर जैसे अन्य नेता भी इसमें आपके शामिल थे। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर चार है, छत्तीसगढ़ का सर्वप्रथम स्वतः नक्शा कब बना? Option A 2000, option B 1905, option C 1861 और ऑप्शन डी अठारह क्वेश्चन में ये पूछा गया है कि छत्तीसगढ़ का जो हमारा मानचित्र है इसका निर्माण सबसे पहले कब हुआ? ये क्वेश्चन भी कई बार एग्जाम में पूछा जा चुका है, ठीक है। ऑप्शन ए, बी, सी या डी, चार का ए बी सी डी क्या होगा वो जल्दी लिख डालिए, बहुत ही इजी क्वेश्चन है, ठीक है। सभी लोगों का जो है वो आपका सही जवाब है इसमें तो, ठीक। तो उत्तर है कि छत्तीसगढ़ का सर्वप्रथम मानचित्र जो है वो आपका या नक्शा कब बना, तो 1905 में बना, ठीक है। अब इसको रटना नहीं है, इसको समझना है, ठीक है। बाकी तिथियों की बात कर लेते हैं बेटा। 1861 वो तिथि है, 1861 कौन सी तिथि है? मध्य प्रांत बना। अठारह वो तिथि है जब छत्तीसगढ़ एक क्या बना? संभाग बना और इसका मुख्यालय क्या बना? रायपुर बना। 2000 वो तिथि है जब छत्तीसगढ़ एक पृथक राज्य के रूप में आपका निर्मित हुआ और 1905 वो तिथि है जब छत्तीसगढ़ का पहली बार आपका एक सुस्पष्ट मानचित्र उभर करके आया। कैसे, उसको समझना है आपको। देखिए, ये वर्तमान छत्तीसगढ़ हमारा कुछ इस प्रकार का दिखाई देता है और ये दिखाई दिया कब? 1905 में। 1905 से पहले छत्तीसगढ़ ऐसा नहीं दिखता था। 1905 से पहले मैं आपको बता दूं कि छत्तीसगढ़ का ये वाला हिस्सा जो है वो आपका नहीं था और छत्तीसगढ़ का ये वाला हिस्सा कुछ इस प्रकार से निकला हुआ था। अर्थात छत्तीसगढ़ में कुछ जो आपके रियासत थे वो उड़िया भाषी थे, उड़ीसा क्षेत्र के थे, ठीक है। और छत्तीसगढ़ का ये वाला क्षेत्र जो है वो पहले बंगाल प्रांत में आता था, वर्तमान में वो झारखंड हो चुका है, ठीक है। मतलब और जो छोटा नागपुर क्षेत्र था, ठीक है, इस क्षेत्र में आता था। तो छत्तीसगढ़ का ये हिस्सा पहले नहीं था, ये ऐसा निकला हुआ था 1905 से पहले पहले। लेकिन 1905 में ऐसा क्या हुआ कि ये छत्तीसगढ़ इस स्वरूप में आ गया, इसको आपको थोड़ा सा समझना है। अब भारतीय इतिहास अगर नहीं भी पढ़े होंगे तो 1905 की तिथि को तो आप सभी जानते हैं। 1905 की तिथि भारतीय इतिहास में जाना जाता है बंग भंग के लिए, बंगाल विभाजन के लिए। लॉर्ड कर्जन का नाम आपने सुना होगा, ठीक है। तो 1905 में क्या हो रहा था, भाषाई आधार पे भारत के राज्यों का पुनर्गठन किया जा रहा था। और 1905 में बंगाल विभाजन के दौरान छत्तीसगढ़ की जो पांच उड़िया भाषी रियासतें थी, छत्तीसगढ़ में जो पांच उड़िया भाषी रियासत थी उनको प्लस जो संबलपुर जिला था उसको, पांच उड़िया भाषी रियासत को और संबलपुर जिला को आपका मिला दिया गया बंगाल प्रांत में।
और ये क्षेत्र वर्तमान में क्या है, अभी उड़ीसा है। कौन कौन से पांच उड़िया भाषी रियासतों को छत्तीसगढ़ से निकाल के बंगाल प्रांत में मिला दिया गया, ये भी आपको याद रखना है। देखिए वो पांच उड़िया भाषी रियासतों का नाम है, एक नाम आपको याद रखना है सोनपुर, एक था आपका रैलाखोल, एक था कालाहांडी, एक था बामरा और एक था आपका पाटन। तो ये पांच उड़िया भाषी रियासत बंगाल प्रांत वर्तमान उड़ीसा में चले गए, साथ में संबलपुर जिला भी चला गया, ठीक है, जो कब बना था, अठारह सौ इकसठ में बना था, ठीक है। तो ये चले गए छत्तीसगढ़ से और बंगाल प्रांत छोटा नागपुर क्षेत्र के पांच रियासतों को इधर छत्तीसगढ़ क्षेत्र में क्या कर दिया गया, शामिल कर दिया गया। तो पांच रियासतें चली गईं और पांच रियासत जो है वो बंगाल प्रांत या छोटा नागपुर क्षेत्र से शामिल हुआ। कौन कौन सा पांच रियासत यहाँ पे शामिल हुआ, तो ये आपको याद रखना है, चांग बखार, उदयपुर, कोरिया, सरगुजा और आपका जसपुर। चांग बखार, उदयपुर, कोरिया, सरगुजा और आपका जसपुर, ये आपका शामिल हुआ। तो इस प्रकार से छत्तीसगढ़ में जो है आपका 1905 में छत्तीसगढ़ की सीमाएं स्पष्ट रूप से उभर करके सामने आई। इसीलिए कहा जाता है कि छत्तीसगढ़ का मानचित्र जो है वो आपका कब निर्मित हुआ, तो 1905 में। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर पाँच, पृथक छत्तीसगढ़ राज्य की प्रथम संकल्पना किसने की? Option A Ramgopal Tiwari, option B Ratnakar Jha, option C Pandit Sundarlal Sharma, option D Pandit Vaman Rao Lakhe. बहुत ही सरल क्वेश्चन है और कई बार पूछा गया क्वेश्चन है, ठीक है, कि भाई पृथक छत्तीसगढ़ राज्य की पहली संकल्पना किसने की? छत्तीसगढ़ के स्वप्न दृष्टा किसे कहते हैं? छत्तीसगढ़ के पहले संकल्पनाकार किसे कहते हैं? ठीक है, इस क्वेश्चन को शामिल करने का एक उद्देश्य है, अभी मैं बताऊंगा उसको क्यों मैंने इसको शामिल किया हुआ है, ठीक है। ट्रेंडिंग है थोड़ा सा ये वर्तमान में। चलिए समय समाप्त होता है, सभी ने सही आंसर दिया है, ऑप्शन है सी पंडित सुंदरलाल शर्मा, ठीक है। चलिए देख लेते हैं उसको। ये देखिए आपके सामने है पंडित सुंदरलाल शर्मा जी, जो भी छत्तीसगढ़ स्वतंत्रता आंदोलन मुझसे पढ़े हैं, ये इनका बहुत ही प्रमुख योगदान है छत्तीसगढ़ के स्वतंत्रता आंदोलन में। साथ ही साथ दलित उत्थान के क्षेत्र में भी इनका प्रमुख योगदान है। दलित उत्थान के क्षेत्र में गांधी जी ने इन्हें अपना गुरु कह करके संबोधित किया था। राजिम के चमसुर गांव में जन्म हुआ पंडित सुंदरलाल शर्मा का, और वस्तुतः धमतरी वाला क्षेत्र और रायपुर वाला क्षेत्र में इनका एक्टिविटी जो है वो आपका ज़्यादा रहा, ठीक है। अब देखिए पंडित सुंदरलाल शर्मा जी ने 1918 में अपनी पांडुलिपि में छत्तीसगढ़ का एक स्पष्ट जो है रेखा चित्र खींचा।
इसीलिए पंडित सुंदरलाल शर्मा को छत्तीसगढ़ राज्य का प्रथम स्वप्न दृष्टा या प्रथम संकल्पनाकार जो है वो आपका कहा जाता है। लेकिन आपने सुना होगा वर्तमान में जो हमारे मुख्यमंत्री श्री भूपेश बघेल हैं, उनके द्वारा डॉक्टर खूबचंद बघेल जी को छत्तीसगढ़ का पहला स्वप्न दृष्टा कहा गया है। जो करंट देखते हैं, न्यूज़ वगैरह पढ़ते हैं, उनको पता होगा, ठीक है। तो ये देखना बड़ा ही रोचक होगा कि अगर अगले एग्जाम में पूछ देता है और पीएससी यदि पहले स्वप्न दृष्टा के रूप में खूबचंद बघेल को आंसर ले लेता है तो आप हम क्या करेंगे, ठीक है। तो फिलहाल तो सदियों से यही सुनते हुए आ रहे हैं, यही पढ़ते आ रहे हैं कि स्वप्न दृष्टा कौन है, पंडित सुंदरलाल शर्मा। अब ये एक नया आंकड़ा आ गया है जो कि आपका आगे चल के थोड़ा सा इसमें जो है वो विवाद हो सकता है। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर छः, निम्नलिखित में से किस वर्ष छत्तीसगढ़ को मध्य प्रांत का प्रशासकीय संभाग बनाया गया? अभी अभी मैं इसको बताया हूँ। निम्नलिखित में से किस वर्ष छत्तीसगढ़ को मध्य प्रांत का प्रशासकीय संभाग बनाया गया? ऑप्शन ए अठारह सौ इकसठ, ऑप्शन बी अठारह सौ तिरसठ, ऑप्शन सी अठारह सौ पैंसठ, ऑप्शन डी उन्नीस सौ चौंसठ। तो छः का ए बी सी डी क्या होगा, जल्दी से लिख डालिए। इसके बाद हम इसके ऊपर जो है वो आपका चर्चा करते हैं, ठीक है। चलिए आपका समय समाप्त तो होता है और छः का सही आंसर है सी अठारह सौ पैंसठ। अभी इसी क्लास में मैंने आपको बताया था कि 1861 में मध्य प्रांत का गठन होता है, मुख्यालय बनता है क्या आपका नागपुर, मतलब मध्य प्रांत की जो राजधानी है वो आपका नागपुर जो है वो रहती है, ठीक है। फिर अठारह में छत्तीसगढ़ को एक स्वतंत्र क्या बनाया जाता है, आपका संभाग बनाया जाता है, जिसका मुख्यालय बनता है क्या आपका रायपुर। चलिए अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर सात, छत्तीसगढ़ मुक्ति मोर्चा गठित किया गया था। ऑप्शन ए 1956 में, ऑप्शन बी उन्नीस सौ सड़सठ में, ऑप्शन सी 1976 में, ऑप्शन डी उन्नीस सौ तिरासी में, ठीक है। छत्तीसगढ़ मुक्ति मोर्चा का गठन कब हुआ था, ईयर बताना है। देखिए गठनकर्ता भी एग्जाम में पूछा जाता है और कौन सी सभा कब गठित हुई ये भी एग्जाम में जो है वो आपका पूछा जाता है। एक सभा तो हम देख चुके हैं, छत्तीसगढ़ महासभा, जो कि खूबचंद बघेल जी के द्वारा जो है वो आपका गठित की गई थी 1956 में। चलिए समय जो है वो आपका समाप्त होता है। छत्तीसगढ़ मुक्ति मोर्चा का गठन कब किया गया था, तो इसका सही आंसर है ऑप्शन सी 1976। चलिए इसके बारे में थोड़ी सी बातें अपन जान लेते हैं, ठीक है। सबसे पहले तो आप में से 99% लोग जो हैं ये जो फेमस विभूति हैं इनको नहीं पहचानते होगे, जो पहचानते होगे बहुत अच्छी बात है। इनका नाम है शंकर गुहा नियोगी, शंकर गुहा नियोगी जी, ठीक है। छत्तीसगढ़ क्षेत्र के जो है आपके ये प्रसिद्ध मजदूर नेता थे और साथ ही साथ इनके द्वारा ही 1976 में छत्तीसगढ़ मुक्ति मोर्चा का जो है वो आपका गठन किया गया था। तो ये क्वेश्चन कई बार पूछा जा चुका है। मैंने कहा कि वो सभा कब गठित की गई, किसके द्वारा गठित की गई, दोनों पूछता है। तो छत्तीसगढ़ मुक्ति मोर्चा गठन करता पूछेगा तो उत्तर आएगा शंकर गुहा नियोगी, और छत्तीसगढ़ मुक्ति मोर्चा कब गठित किया गया तो उत्तर आएगा 1976। ये सभी छत्तीसगढ़ निर्माण को लेकर के आपके प्रयास संबंधित जो है संगठन है। मैं कुछ बातें जो है शंकर गुहा नियोजी, नियोगी जी के बारे में बता देना चाहता हूँ कि ये प्रसिद्ध जो है उस दौर के श्रमिक नेता थे और बड़े ही दुख की बात है कि 28 सितंबर उन्नीस सौ इक्यानवे, इतना डिटेल में आपको पूछेगा नहीं, केवल आपके नॉलेज के लिए है, 28 सितंबर उन्नीस सौ इक्यानवे को शंकर गुहा नियोजी, नियोगी जी की उनके आपके अस्थायी निवास दुर्ग में जो है सुबह साढ़े चार बजे खिड़की से गोली मार करके हत्या कर दी गई। तो मात्र 48 साल की आयु में जो है इनकी हत्या कर दी गई थी। तो आपके प्रसिद्ध ये आपके मजदूर नेता रहे हैं, स्वतंत्रता सेनानी भी रहे हैं और छत्तीसगढ़ मुक्ति मोर्चा के संस्थापक भी रहे हैं। डेट याद रखना है, ईयर कब का, 1976। अगला क्वेश्चन है, देखिए क्वेश्चन नंबर 8, छत्तीसगढ़ संग्राम मंच का गठन किसके द्वारा किया गया था? ठीक है, option A doctor Khubchand Baghel, option B Dayashankar Shukla, option C Shankar Guha Niyogi, option D Shivdatt Shastri. ठीक है, छत्तीसगढ़ महासभा हमने देख लिया, छत्तीसगढ़ मुक्ति मोर्चा हमने देख लिया, अब ये है छत्तीसगढ़ संग्राम मंच। छत्तीसगढ़ महासभा किसने गठित किया था? खूबचंद बघेल ने 1956 में। फिर हमने देखा छत्तीसगढ़ मुक्ति मोर्चा किसने गठित किया? शंकर गुहा नियोगी ने 1976 में। अब मैं पूछ रहा हूँ छत्तीसगढ़ संग्राम मंच का गठन किसने किया? ठीक है, चलिए आपके समय समाप्त तो होते हैं और इसका भी आंसर है सी, शंकर गुहा नियोगी। ठीक है, तो छत्तीसगढ़ संग्राम मंच और छत्तीसगढ़ मुक्ति मोर्चा दोनों गठित किया गया है किनके द्वारा? शंकर गुहा नियोगी जी के द्वारा। तो एक बार मैं फिर जो है इनको लेकर के आ गया हूँ, तो जो बातें बतानी थी वो तो मैं बता चुका हूँ। ठीक है, तो एक छत्तीसगढ़ मुक्ति मोर्चा इसके इनके द्वारा जो है वो आपका गठित किया गया। उसके बाद एक आपको याद रखना है छत्तीसगढ़ संग्राम मंच। तो छत्तीसगढ़ संग्राम मंच के भी आपके संस्थापक हैं कौन? शंकर गुहा नियोगी जी।
शंकर गुहा नियोगी जी, ठीक है। और ये छत्तीसगढ़ संग्राम मंच जो है शंकर गुहा नियोगी जी के द्वारा 1983 में गठित किया गया। तो देखिए मैंने कहा दोनों पूछता है, आपका कब गठित किया गया ये भी पूछेगा, ठीक है। तो देखिए शंकर गुहा नियोगी जी के लिए आपको दो सभाएं याद रखनी है। एक छत्तीसगढ़ मुक्ति मोर्चा का गठन किया इन्होंने 1976 में, और एक छत्तीसगढ़ संग्राम मंच का गठन किया इन्होंने उन्नीस सौ तिरासी में। एक छोटा सा कोड मैं आपको बता देता हूँ, आप याद रख लेना, शंकर मुक्ति संग्राम, ऐसा याद रख लो, शंकर मुक्ति संग्राम, डिकोड कर देता हूँ, ठीक है। शंकर से शंकर गुहा नियोगी याद रखोगे, मुक्ति से इनका एक सभा याद रखोगे छत्तीसगढ़ मुक्ति मोर्चा, जो कि 1976 में गठित किया गया। संग्राम से इनका दूसरा सभा याद रखोगे, यही जो बताया हूं मैं, छत्तीसगढ़ संग्राम मंच, ये गठित किया गया कब, उन्नीस सौ तिरासी में। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर नाइन, छत्तीसगढ़ राज्य का गठन किस अधिनियम के अंतर्गत हुआ? पिछले क्लास में मैंने चर्चा किया था। ऑप्शन ए राज्य पुनर्गठन अधिनियम, ऑप्शन बी नए राज्यों के कानून, ऑप्शन सी जन प्रतिनिधित्व अधिनियम, ऑप्शन डी मध्य प्रदेश पुनर्गठन अधिनियम। बहुत ही इजी है। छत्तीसगढ़ राज्य का गठन किस अधिनियम के अंतर्गत हुआ? तो नौ का ए बी सी डी क्या आएगा, जल्दी से लिख डालिए। फिर इसके बारे में एक डिटेल एनालिसिस जो है हम करने वाले हैं, जो कि अगले क्लास में मैं क्वेश्चन के रूप में उठाऊंगा, ठीक है। तो सही आंसर क्या है? सही आंसर है डी, मध्य प्रदेश पुनर्गठन अधिनियम। मैंने पिछले क्लास में भी बताया था कि छत्तीसगढ़ राज्य जो है वो 1 नवंबर 2000 को मध्य प्रदेश पुनर्गठन अधिनियम 2000 के तहत अपने मातृ राज्य मध्य प्रदेश से 44 वर्षों के बाद पृथक होकर के 26वें नंबर का राज्य बना, ठीक है। अब देखिए अगला जो हमारा क्लास होगा, मैं वहाँ यहाँ से बहुत सारे क्वेश्चन उठाने वाला हूँ, ठीक है। तो वहाँ पे बिल्कुल सही जवाब देना। देखिए इस टेबल पे फोकस कीजिए, ठीक है। ये छत्तीसगढ़ है हमारा। छत्तीसगढ़ जो है वो राज्य अस्तित्व में आने से पहले जो मध्य प्रदेश राज्य पुनर्गठन विधेयक 2000 है वो किन किन चरणों से गुजरा, उसको एक आप टेबल के रूप में याद रखना, ठीक है। कि भाई एग्जाम में पूछता है मध्य प्रदेश राज्य पुनर्गठन विधेयक लोकसभा में कब प्रस्तुत हुआ, लोकसभा से वो कब पारित हुआ, फिर लोकसभा से अगर पारित हो गया तो फिर वो राज्यसभा में विधेयक कब प्रस्तुत हुआ, फिर राज्यसभा से वो विधेयक कब पारित हुआ। और आपको पता है कि संसदीय प्रक्रिया में इन दोनों सदनों से विधेयक पारित होने के बाद अंतिम स्वीकृति या हस्ताक्षर किसका चाहिए रहता है, राष्ट्रपति का। तो राष्ट्रपति के हस्ताक्षर कब हुए, तो इस प्रकार से पाँच छः क्वेश्चन यहीं से बन सकते हैं। तो इन सभी को मैं बताते हुए चलता हूँ, आज के क्लास में बता रहा हूँ, अगली क्लास में इसको मैं क्वेश्चन के रूप में उठाने वाला हूँ, पहले से बोल दे रहा हूँ, ठीक है। तो आपको सबसे पहले याद रखना है बेटा कि मध्य प्रदेश राज्य पुनर्गठन विधेयक 2000 जो है ये लोकसभा में प्रस्तुत हुआ 25 जुलाई 2000 को।
25 जुलाई 2000 को उस समय थे गृह मंत्री लाल कृष्ण आडवाणी जी, उनके द्वारा ये विधेयक जो है वो लोकसभा में प्रस्तुत किया गया। तिथि को आपको विशेष रूप से याद रखना है, 25 जुलाई की तिथि, ठीक है। उसके छः दिन बाद जो है, छः दिन जोड़ेंगे तो 25 और 6 हो जाएगा बेटा 31। 31 जुलाई 2000 को ये लोकसभा से पारित हो गया। प्रस्तुत हुआ लोकसभा में 25 जुलाई 2000 को और लोकसभा से पारित हो गया 31 जुलाई 2000 को, ठीक है। उसके बाद राज्यसभा में ये प्रस्तुत हुआ 3 अगस्त 2000 को और राज्यसभा में भी 6 दिन बाद, तीन में छः जोड़ोगे तो हो जाएगा 9 अगस्त 2000 को ये राज्यसभा से भी पारित हो गया, ठीक है। और राष्ट्रपति उस समय थे के आर नारायणन जी, तो उनके हस्ताक्षर इसमें हुए 28 अगस्त 2000 को। उसके बाद हमारा छत्तीसगढ़ राज्य अस्तित्व में आया। तो ये तिथियां याद रखना बहुत ही महत्वपूर्ण है। लोकसभा में प्रस्तुत हुआ 25 जुलाई को, छः दिन बाद 31 जुलाई को वहाँ से पारित हो गया। राज्यसभा में प्रस्तुत हुआ 3 अगस्त को, छः दिन बाद 9 अगस्त को वहाँ से पारित हो गया। राष्ट्रपति के साइन हुए आपके के आर नारायण जी के 28 अगस्त 2000 को। चलिए अंतिम क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। फिर से एक क्वेश्चन उठाया हूँ सभा से। छत्तीसगढ़ ब्रदरहुड एसोसिएशन एसोसिएशन किसने बनाई? ठीक है, A Khubchand Baghel, B Bimbaji Bhosle, C Veer Narayan Singh, D Chandulal Chandrakar. बहुत ही आसान है, वो आपके ऑप्शन से एलिमिनेट करके आप बना सकते हैं। छत्तीसगढ़ ब्रदरहुड एसोसिएशन किसके द्वारा बनाई गई? देखिए इंग्लिश में इसको कहा जाता है छत्तीसगढ़ ब्रदरहुड एसोसिएशन, हिंदी में इसको कहते हैं छत्तीसगढ़ भातृत्व संघ, तो ये आसानी होगी। छत्तीसगढ़ भातृत्व संघ किसके द्वारा बनाया गया? तो इसका दसवां का सही आंसर आएगा ए खूबचंद बघेल जी के द्वारा, ठीक है। इसी क्लास में हम खूबचंद बघेल जी की पहली भी जो है आपका एक सभा पढ़ चुके हैं, छत्तीसगढ़ महासभा भी खूबचंद बघेल जी के द्वारा बनाई गई। अब यहाँ पे मैं बता रहा हूँ कि छत्तीसगढ़ भातृत्व संघ भी खूबचंद बघेल जी के द्वारा जो है आपका बनाया गया है। तो फिर से इनके बारे में थोड़ा चर्चा कर लेते हैं। डॉक्टर खूबचंद बघेल, ठीक है। अब इनके लिए भी मैं एक आपका सिंपल तरीका बता देता हूँ। आप बेटा देखो, इस इनके लिए याद रखना खूब महासंघ, खूब महासंघ, ठीक है, या फिर खूब महाभातृत्व करके भी याद रख सकते हो। खूब से आपको याद रखना है क्या, खूबचंद बघेल जी का नाम, ठीक है। महा से इनका जो है एक आपका संगठन है छत्तीसगढ़ महासभा, जो क्लास की शुरुआत में मैंने इसको पूछा है, ठीक है, छत्तीसगढ़ महासभा कब गठित किया था उन्होंने? 1956 में, राजनांदगांव में, ठीक है, कहाँ? राजनांदगांव में। उसके बाद एक और याद रखिए जो अभी मैंने पूछा कि डॉक्टर खूबचंद बघेल ने जो है एक और संगठन बनाया जिसका नाम है छत्तीसगढ़ भ्रातृत्व संघ। छत्तीसगढ़ भ्रातृत्व संघ इन्होंने आपका स्थापित किया 1967 में, उन्नीस सौ सड़सठ में, ये भी राजनांदगांव में, दोनों राजनांदगांव में बना था, ठीक है। तो इस प्रकार खूबचंद बघेल जी का जो है वो आपका छत्तीसगढ़ महासभा 1956 का बना है। छत्तीसगढ़ भ्रातृत्व संघ जो है वो आपका उन्नीस सौ सड़सठ का बना है। दोनों कहाँ बना था आपका? राजनांदगांव में। और ये जो बाद में 1967 में छत्तीसगढ़ भ्रातृत्व संघ बना, इसमें अध्यक्ष स्वयं खूबचंद बघेल जी थे, उपाध्यक्ष द्वारिका प्रसाद तिवारी जी थे, इसमें सहयोगी हमारे बैरिस्टर छेदीलाल जी भी थे। तो और डिटेल में यदि आप पढ़ना है तो हमारे ऑनलाइन कोर्सेज में डिटेल से पढ़ सकते हैं। तो इस प्रकार आज की क्लास यहीं पे जो है हम समाप्त करते हैं। और अंतिम में ये बताते हुए फिर से चलता हूँ कि जो विद्यार्थी मुझसे हमसे CGPSC, CG VYAPAM और विभिन्न प्रकार के कॉम्पिटिटिव एग्जाम की कंप्लीट सिलेबस वाइज हर सब्जेक्ट की तैयारी करना चाहते हैं तो हमारे अलग-अलग ऑनलाइन क्लासेस संचालित हैं। इन ऑनलाइन कोर्सेस की जानकारी के लिए आप हमारे व्हाट्सअप number seven four seven zero nine six double zero nine four पर व्हाट्सअप करें। वहाँ पे एकेडमी मैनेजर द्वारा आपको सभी प्रकार की जानकारी प्रदान कर दी जाएगी। तो मिलते हैं छत्तीसगढ़ निर्माण के घटनाक्रम के अगले क्लास में। आज के लिए धन्यवाद, थैंक यू.